हेलो स्टूडेंट, कैसे हो आप लोग? आशा करती हूँ बच्चों आप लोग अपने अपने घर पे अच्छे हो और अच्छे रहो। बच्चों, आज मैं आप लोगों को एक दूसरी कहानी पढ़ाऊँगी जिस कहानी का नाम है चीरा चिड़िया। ठीक है, तो बच्चों आप लोग अपना अपना बुक निकालो, class two Hindi Surabhi and page number take out eighteen. ठीक है बच्चों, पेज नंबर एटीन निकालो। ओके बच्चों, इसके पहले की वीडियो में मैं, मैंने आप लोगों को ये पढ़ा दिया है काकू का पूरा कहानी। आशा करती हूँ बच्चों आप लोगों को ये कहानी समझ में आया होगा। इसका सारा क्वेश्चन आंसर मैंने करा दिया है। काफ़ी सारे बच्चे ने मुझे सेंड किया है मेरा होमवर्क, बट बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिन्होंने होमवर्क करके सेंड नहीं किया है। तो बच्चों आप लोगों को फिर बोलूँगी, जिन लोगों ने होमवर्क नहीं किया है आप लोग होमवर्क करके मुझे व्हाट्सएप ग्रुप पे सेंड करना। ओके ओके, थैंक यू. अब मैं बच्चों आप लोगों को अध्याय थ्री पढ़ाऊँगी, चैप्टर थ्री, जिसका नाम है चीरा चिड़िया। ठीक है बच्चों, इस कहानी में बच्चों, इस कहानी में बच्चों हम क्या पढ़ेंगे? इस, इस कहानी में बच्चों कि हम जानते हैं कि अनाज और सब्जियां हमें कहाँ से मिलती है, और इसी पाठ के आधार पर हम ये पढ़ेंगे कि अनाज, दालें और सब्जियां कहाँ से आती है। ठीक है, तो पाठ के बारे में पहले हम पढ़ेंगे क्या है। बच्चों क्या आप जानते हैं कि अनाज, दालें और सब्जियां कहाँ से आती है? खेतों से घर की रसोई तक पहुंचाने के लिए इन्हें अनेक पड़ावों से गुजरना पड़ता है। इसी पाठ में इसी के बारे में बताया गया है, पढ़िए और जानिए। बच्चों हम हमें अनाज, दाल, सब्जियां कहाँ से मिलता है, ठीक है, और कैसे मिलता है, इस पाठ में चीरा और चिड़िया ने इस पाठ में किस तरीके से समझाया है, ये हम आज मैं आप लोगों को बताऊंगी। ठीक है, तो बच्चों अपना अपना बुक निकालो और देखो। मैंने आज का डेट दिया है क्लास वर्क इलेवन मई 2020। ओके बच्चों, listen to me carefully. Okay, एक किसान अपनी पत्नी के साथ पेड़ की छाया में बैठकर खाना खा रहा था। पास ही दरी पर उनका बच्चा लेटा हुआ था। तभी एक छोटी चींटी ने बच्चे को काट लिया। बच्चा रोने लगा। क्या हुआ बच्चों, इसमें क्या बोला गया है? एक किसान, ठीक है, अपनी पत्नी के साथ पेड़ की छाया, अर्थात बहुत बड़ा एक पेड़ है, उस पेड़ के नीचे बैठा हुआ था। ठीक है, बैठकर क्या कर रहा था? खाना खा रहा था। तो पास ही दरी में उन, उनका एक बच्चा लेटा हुआ था। तो तभी एक चींटी ने क्या किया, बच्चे को काट लिया, ठीक है, और बच्चा तब रोने लगा। उसे चुप कराने के लिए किसान की पत्नी ने उसके मुंह में एक रोटी का टुकड़ा डाल दिया। किसान ने जब ये देखा तो बच्चे के मुंह से रोटी का टुकड़ा निकालकर फेंक दिया और पत्नी को समझाया। क्या हुआ बच्चों, जब चींटी ने बच्चे को काट लिया तो बच्चा जब रोने लगा तो किसान की पत्नी ने उसको चुप कराने के लिए एक रोटी का टुकड़ा उसके मुंह में डाल दिया। ये देखकर किसान जो है अपने बच्चे के मुंह से रोटी का टुकड़ा फेंक दिया और पति को, पत्नी को समझाया। क्या समझाया सुनो। किसान, अरे अक, अकल की खोटी, क्यों इसे खिलाई रोटी? बिना दांत के कैसे खाएगा ये रोटी? दांत बिना भला कैसे चबाएगा ये रोटी? इसे घर ले जा, ले जाकर दूध पिला या दाल चावल मिलाकर खिचड़ी बना। उसी पेड़ पर एक घोंसले में चीरा चिड़िया अपने बच्चों के साथ बैठे थे। चीरा उड़कर नीचे आया और फेंका हुआ रोटी का टुकड़ा चोंच में दबाकर अपने बच्चों के खाने के लिए ले आया। चिड़िया ने किसान की बात सुन ली थी। उसने सोचा, रोटी का टुकड़ा मेरे बच्चों के गले में फंस गया तो वो बोली। क्या हुआ बच्चों, किसान क्या किया, जब किसान अपनी रोटी का टुकड़ा बच्चों के, अपने बच्चे के मुख से फेंक दिया और पत्नी को क्या समझाया कि बोला, अरे अकल की खोटी। अकल की खोटी का मतलब क्या होता है बच्चों? अकल की खोटी का मतलब होता है अकल से बेवकूफ़, ठीक है। क्यों इसे खिलाई रोटी? किसान कहता है अरे बेवकूफ़, क्यों इसे रोटी खिलाई? ये छोटा सा बच्चा है, इसके दांत नहीं है, ये कैसे खाएगा रोटी? दांत बिना कोई चबाएगा रोटी? इसे घर ले जाओ, घर ले जाकर दूध पिलाओ या दाल चावल मिलाकर एक खिचड़ी बनाओ और खिचड़ी बनाकर इसे खिलाओ, ठीक है। तो उसी जिस पेड़ के नीचे किसान, किसान की पत्नी और उसका बच्चा जो है लेटा हुआ था या बैठा हुआ था, तो उसी पेड़ पे एक घोंसला था। उस घोंसले में चीरा चिड़िया और उसके बच्चा रहता था। चीरा चिड़िया का, चिड़िया का मतलब पता है बच्चों, चिड़िया क्या है? और चीरा पता है, चिड़ी, चीरा चिड़िया मतलब, चीरा मतलब चिड़िया का पति और पत्नी, ठीक है। तो चीरा चिड़िया अपने बच्चों के साथ बैठा हुआ था। चीरा उड़कर, ठीक है, चीरा जो है वो उड़कर जो रोटी फेंका हुआ था, रोटी का टुकड़ा, उसे नीचे नीचे गया और फेंका हुआ रोटी का टुकड़ा को चोंच में दबाकर अपने बच्चों के खाने के लिए ले गया। चिड़िया ने बट चिड़िया ने किसान की सब बात सुन ली थी। उसने सोचा कि रोटी का टुकड़ा वो अपने बच्चों को नहीं खिलाएगी, क्योंकि खिलाने से कहीं गला में फंस गया तो। तो चिड़िया बोली, अकल है तेरी बिल्कुल खोटी, मैं ना खिलाऊं अपने बच्चे को रोटी। चिड़िया जो है चीरा को क्या बोली, देखो ये है चिड़िया, ये है चीरा, ठीक है। ये चिड़िया जो है चीता को बोलती है, तुम्हारा अक्ल क्या खराब हो गया है, बेवकूफ़ हो गया है, तो मैं अपने बच्चे को रोटी नहीं खिलाऊंगी। चीरा क्या बोलता है सुनो, अरे मेरी भोली चिड़ैया अनजान, क्या होती है खिचड़ी पहले ये जान। पहले लाओ चावल फिर लाओ दाल, दोनों को पकाकर नमक डाल। जब पके चावल जब पके दाल, फिर सजाओ खिचड़ी से अपना थाल। चीरा अपनी चिड़िया को क्या कहता है कि अरे मेरी भोली चिड़िया, तुम जानती हो खिचड़ी क्या होता है, पहले ये जानो खिचड़ी क्या होता है। खिचड़ी बनाने के लिए पहले चावल लाना पड़ता है, फिर दाल, फिर दोनों को पकाकर उसमें नमक डालना पड़ता है। जब चावल पक जाते हैं, तब जब दाल पक जाते हैं, तब अपने थाल में खिचड़ी को सजाना पड़ता है। ये सुनकर देखो चिड़िया क्या बोलती है, कैसे आए चावल, कहाँ से आए दाल, कैसे पकाऊं खिचड़ी जो खाए मेरे लाल। चिड़िया क्या बोलती है चीरा को, कहाँ से लाऊं चावल और कहाँ से लाऊं दाल और कैसे पकाऊं खिचड़ी जो मेरा लाल खाएगा। चीरा था चतुर, वो बोला, चीरा जो है ये चीरा है, ये चीरा जो है बहुत चतुर था, अर्थात बहुत चालाक था। वो क्या बोला सुनो, बादल आकर बरसेंगे, पानी सब में भर देंगे, पेड़ नहाए पानी में, मछली उछले तालों में, मेढक टर टर शोर करे, कोयल कुकू टेर करे। चिड़िया चीरा क्या बोला, अपने समझदारी से क्या बोला, जब बादल बरसेंगे पानी बरसेगा, पेड़ जब पानी में नहाएगा और मछली उछलेंगे, मेढक टर टर शोर करेंगे और कोयल कुकू टेर करेगी। ठीक है बच्चों, तो बच्चों मैं आप लोगों को आज यहाँ तक ही पढ़ाई हूँ। आशा करती हूँ बच्चों आप लोगों को यहाँ तक समझ में आई होगी। और आप लोग बच्चों क्या करोगे, आप लोग बच्चों इस कहानी को अपने घर पे रीड करोगे, पढ़ोगे, रिवीजन करोगे या मेरे वीडियो को देख देख कर समझने की कोशिश करोगे, ठीक है। और ये जो यहाँ पर वर्ड मीनिंग है इसे लर्न करोगे। ओके बच्चों, तो आप लोगों का होमवर्क यही रहा। आप लोग अपने घर पे इसको कहानी को पूरा पढ़ोगे और मेरे वीडियो को देखोगे। नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को ये पढ़ाऊँगी, ठीक है। इसके बाद वाला, इसके बाद क्या होता है वो मैं पढ़ाऊँगी, ठीक है बच्चों। अभी के लिए बाय बाय, टेक केयर, धन्यवाद।